Hey guys, welcome back to my channel. So कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब बेटर होंगे। सो, मैं लाई हूँ आपके लिए दही भल्ले की रेसिपी। घर पर भी बाहर जैसे दही भल्लों का टेस्ट आप ले सकते हैं। ये बहुत सॉफ्ट और बहुत स्पंजी बनते हैं। चलिए फटाफट देखते हैं। यहाँ मैंने वाइट उड़द की दाल को चार से पाँच घंटे भिगो दिया था। अब हम इसका फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। यहाँ पर मैंने बिल्कुल थोड़ा सा पानी ऐड किया है जिससे हमारी दाल को पीसने में आसानी हो। और ये देखिए हमारी दाल पिस गई है। आप पेस्ट देख सकते हैं कितना थिक है। इतना ही थिक पेस्ट हमको चाहिए। अब इसको एक बड़े से बोल में आप इसको पलट लीजिए। दाल जितनी अच्छी आपकी थिक होगी उतना ही अच्छे आपके स्पंजी दही बल्ले बनेंगे। बस आप इसको अब कंटिन्यू फेंट लीजिए। आप फेंटना ही बहुत बड़ा रोल है। आप इसको अगर राइट साइड फेंट रहे हैं तो राइट साइड ही इसको घुमाते रहिएगा, उल्टा मत घुमाइएगा, वरना आपने जितनी मेहनत की है फेंटने में सब बेकार हो जाएगी, क्योंकि दाल में जितनी हवा भरेगी आपके दही बल्ले उतने ही स्पंजी बनेंगे। यहाँ पर मैंने किशमिश कटे हुए छुआरे ऐड कर दिए। मुझे तामझाम बिल्कुल ही पसंद नहीं है कि मैं अलग से फिलिंग करूँ, इसलिए मैं इसी में ऐड करके मिक्स कर देती हूँ। यहाँ पर मैंने थोड़ी सी हींग ली है, हाफ टेबल स्पून के करीब मैं इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करूँगी। बस इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। हाँ, कंटिन्यू आप नहीं फेंट सकते तो आप थोड़ा रुक रुक कर फेंट लिए, मगर फेंटिएगा ज़रूर, तभी बिना सोडे के ये बहुत अच्छे बनेंगे आपके। अब एक बाउल में मैंने यहाँ पे पानी लिया है, इसमें हाथ गीला करके दाल को डालिएगा, इससे दाल आपके हाथों में बिल्कुल भी नहीं चिपकती है। ऑयल को मैंने लो टू मीडियम पे ही गर्म किया है, इसको ज़्यादा तेज़ गर्म मत करिएगा वरना आपके दही भल्ले बाहर से तो पक जाएंगे, अंदर से कच्चे रहेंगे। आप देख सकते हैं बिना सोडे के दही भल्ले मेरे कितने बढ़िया फूल रहे हैं। और फ्लेम को लो पर ही रखिएगा, लो पर ही इसको फ्राई कीजिएगा दही बड़ों को। ये बहुत अच्छे सिकेंगे, थोड़ा टाइम लगता है बट परफेक्ट दही भल्ले तभी बनते हैं, थोड़ा सा टाइम लगता है। और बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करना, लाइट गोल्डन ही रखिएगा। और आपको भी मैं एक सीक्रेट मसाला बताऊंगी, इस सीक्रेट मसाला से आपके दही बड़ों का मज़ा डबल हो जाएगा। ये मसाला ज़रूर ट्राई करिएगा। बिल्कुल बाहर वाले स्ट्रीट फूड में जो हम लोग दही भल्ले खाते हैं ना, बिल्कुल वही वाला मसाला मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पर देखिए हमारे दही भल्ले बहुत अच्छे से फ्राई हुए हैं ना, मैंने बहुत डार्क किया ना मैंने बहुत लाइट, मैंने मीडियम कलर रखा है। बहुत अच्छे से फ्राई हुए हैं ये। अभी मैं आपको दिखाऊंगी कितने स्पंजी बने हैं ये। इसी तरीके से मैंने अपने सारे दही भल्लों को फ्राई कर लिया था और आप देख सकते हैं बिना सोडे का क्या कमाल कर रहे हैं मेरे दही भल्ले। फटाफट से हम अपना मसाला बना लेते हैं, इसको सीक्रेट मसाला बोलते हैं। यहाँ मेरा तवा गर्म हो गया है। यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच ज़ीरा लिया है, इसको अच्छे से भून लीजिए, फ्लेम को लो रखिएगा। ये वो मसाला जो हम बाहर के दही भल्लों में मसाला मिलता है ना, उससे टेस्ट डबल हो जाता है, ये वही मसाला है। जब हमारा ज़ीरा भुन जाए तो आप फ्लेम को ऑफ़ कर दीजिएगा। फिर यहाँ पर मैंने खड़ी लाल मिर्चें, चाट मसाला, लाल मिर्ची पाउडर, काला नमक, कश्मीरी लाल मिर्च और सादा नमक जो हम लोग डेली खाते हैं, बस इसको हल्का सा भून लीजिए। फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा वरना ये जल जाएगा। बस हल्का सा भून के इसको पीस लीजिएगा। आप इसको फ्रिज में दो महीने के लिए आराम से स्टोर कर सकते हैं, मतलब एयर टाइट कंटेनर में इसको रखिएगा।
और ये बहुत अच्छा मसाला होता है। ये देखिए दही भल्ले देख लीजिए, आप देखिए इसकी स्पंजीनेस देख लीजिए, आपको बताने ज़रूरत नहीं है। बिना सोडे के इतने बढ़िया स्पंजी हमारे दही भल्ले बने हैं। चलिए हम इसको थोड़ा सा पानी में भिगो लेते हैं, आराम करने देते हैं थोड़ा सा। यहाँ मैंने पानी गर्म किया है, पानी को भी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना, लाइट गर्म रखना है। मैंने एक चम्मच नमक और थोड़ा सा हींग ऐड किया है। इसको घोल के इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए और इसको रेस्ट के लिए दस से आठ से दस मिनट इसको रेस्ट करने दीजिए। यहाँ पर मैंने दही को भी अच्छे से बीट कर लिया है। दस मिनट हमारे हो गए हैं, हम दही बल्लों को अपना निकाल लेते हैं। ये अच्छे से इन्होंने पानी को सोख कर लिया है। बस हल्के हाथों से क्विज करते हुए इसको निकाल लीजिए। ये वाकई बहुत अच्छे बने थे, बहुत स्पंजी थे। तो देखिए बन के तैयार है हमारे दही भल्ले। बिल्कुल आपको बाहर स्ट्रीट जैसा ही टेस्ट मिलेगा और मसाले से तो डबल टेस्ट बढ़ जाता है। एक बार बना के ज़रूर देखिएगा। सो कैसी लगी मेरी रेसिपी एक बार ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.